हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK2020 YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 31 मई के इस करंट अफेयर वीडियो को आप ध्यान से देखिए और बाद में आप सोचिए कि इसी तरह का करंट अफेयर का वीडियो आपने एक साल तक के लिए देख लिया तो आपका जो सोचने का तरीका है वो पूरी तरह बदल जाएगा और आपकी आने वाली एग्जामिनेशन में करंट अफेयर का एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं हो सकता, यह हमारा वादा है। और हर वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? हर साल वर्ल्ड नो टोबैको डे 31 मई को मनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 31 May, world no tobacco day. तो इनसे जुड़े और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसा कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस किसके द्वारा मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 31 मई को। और डब्ल्यू एच ओ द्वारा विश्व तंबाकू निषेध दिवस की पहल को कब अपनाया गया? वर्ष 1987 में हमारे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की यह विश्व तंबाकू निषेध दिवस की पहल को अपनाया गया। और इस साल वर्ल्ड नो टोबैको डे 2020 की थीम क्या रखी गई है? युवाओं को इंडस्ट्रीज के हथकंडे से बचाना और उन्हें तंबाकू और निकोटीन के सेवन से रोकना, जो इस साल के यह वर्ल्ड नो टोबैको डे की थीम रखी गई है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार 15 और 24 वर्ष की आयु के लगभग 17% युवा धूम्रपान करते हैं और यह हमारे भारत देश के लिए चिंता का विषय। लेकिन एक और फैक्ट भी आप याद रख लीजिए कि विश्व में सबसे ज्यादा तंबाकू का उत्पादक करता देश कौन है? चीन। और भारत इसमें दूसरे स्थान पर है। और भारत में आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा तंबाकू की कृषि की जाती है। तो दोस्तों, इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखूंगा। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में रोजगार सेतु योजना किसने शुरू की है? रोजगार सेतु योजना हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य की सरकार ने शुरू की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश। तो इनसे जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन बनता है कि रोजगार सेतु नामक योजना शुरू करने की घोषणा किसने की है? तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ऐसे शिवराज सिंह चौहान ने इस योजना को शुरू करने की घोषणा की है। और रोजगार सेतु योजना उन प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करेगी जो अपने घरों में लौट आए हैं और यह योजना प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करेगी। तो इसी तरह की योजना की शुरुआत की गई है मध्य प्रदेश में। तो पहले तो यहाँ आप मैप में देखिए कि भारत में बीचों बीच स्थित है यह मध्य प्रदेश, जिसकी कैपिटल का नाम क्या है? भोपाल। और भोपाल में एक गैस त्रासदी भी हुई थी और वहां मिस मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के रिसाव के कारण तकरीबन 2000 लोगों की मौत हो गई थी। और मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल को राजा भोज की नगरी तथा जिलों की नगरी भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन है? लालजी टंडन। मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा। मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प है सफेद लिली। मध्य प्रदेश की राजकीय पक्षी का नाम है शाह बुलबुल, यानी कि पैराडाइज फ्लाई कैचर। और मध्य प्रदेश का राजकीय वृक्ष है बरगद। और मध्य प्रदेश की राजकीय फसल है सोयाबीन। तो मध्य प्रदेश से जुड़े इतने फैक्ट आपको याद रखने हैं। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री रोजगार योजना का शुभारंभ किया? तो मध्य प्रदेश में जिस तरह की योजना लॉन्च की गई, इसी के तर्ज पर हाल ही में मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है उत्तराखंड राज्य की सरकार ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तराखंड। तो देखो, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने राज्य में वापस लौटकर आने वाले प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है। किस राज्य की सरकार ने? उत्तराखंड राज्य की सरकार ने। और इसके वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। तो इस परियोजना का उद्देश्य क्या है? युवाओं को स्वरोजगार के अवसर प्रदान करना और रिवर्स माइग्रेशन को बढ़ावा देना है। और इस योजना के लिए आवेदन करने के लिए व्यक्ति की आयु कम से कम 18 वर्ष की होनी चाहिए। तो इसी तरह के कुछ मापदंड भी तय किए गए हैं। और जब बात करते हैं उत्तराखंड की, तो कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि वर्ष 2020 की शुरुआत से अब तक किस राज्य में वनाग्नि की कुल 46 घटनाएं दर्ज की जा चुकी है। तो इसी तरह की वनाग्नि की घटना भी उत्तराखंड राज्य में हुई है, तब भी मैंने आपको उत्तराखंड के बारे में बताया था। तो यहाँ आप मैप में देखिए, यहाँ पर स्थित है यह उत्तर प्रदेश के उत्तर में उत्तराखंड, जिसकी कैपिटल का नाम क्या है? देहरादून। उत्तराखंड का गठन कब हुआ? 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड का गठन हुआ। उत्तराखंड की वर्तमान राज्यपाल कौन है? बेबी रानी मौर्य। उत्तराखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। और फूलों की घाटी कहां पर स्थित है? वो भी उत्तराखंड में स्थित है, लेकिन कहां पर? गढ़वाल क्षेत्र में फूलों की घाटी स्थित है। और भारत में सबसे पुराना नेशनल पार्क नाम क्या है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। कहां पर स्थित है? उत्तराखंड राज्य में स्थित है। तो याद रखो, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय पार्क है, वो भी उत्तराखंड में स्थित है। चौथा क्वेश्चन, हाल ही में सेना कमांडरों का सम्मेलन कहां आयोजित हुआ? सेना कमांडरों का सम्मेलन आयोजित हुआ है हमारी कैपिटल नई दिल्ली में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नई दिल्ली। तो यहाँ ये देखो, इस सम्मेलन की अध्यक्षता हमारे वर्तमान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने की और इस सम्मेलन में मौजूदा और विकासशील सुरक्षा चुनौतियों पर भी चर्चा की गई। और भारतीय सेना दुनिया की चौथी सबसे बड़ी सेना है और सेना को सात कमांडो में बांटा गया है। और इसी के साथ आपको याद रखना है, हमारे वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। और हमारे इस तीनों विंग्स के मुखिया कौन है उसी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो वायुसेना अध्यक्ष, इसे हम एयर चीफ मार्शल कहते हैं। तो हमारे वर्तमान एयर चीफ मार्शल कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया। हमारे वर्तमान थल सेना अध्यक्ष यानी कि जनरल कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे। हमारे वर्तमान नौसेना अध्यक्ष यानी कि एडमिरल कौन है? करमबीर सिंह। और इन तीनों पदों से ऊपर एक नया पद का सृजन किया गया है जिसका नाम रखा गया है chief of defence staff, short में बोले तो सी डी एस। और हमारे वर्तमान सी डी एस कौन है? बिपिन रावत। तो दोस्तों इतनी बात तो आपको याद रखनी ही होगी। और इसी के साथ हम बात करते हैं नई दिल्ली की। नई दिल्ली की स्थापना कब हुई? 1911 में। और नई दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल। नई दिल्ली के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल। और यहाँ आप मैप में देखिए, यह है नई दिल्ली। और नई दिल्ली किस नदी के तट पर स्थित है? तो यहाँ आप मैप में भी देख सकते हैं, यमुना नदी के तट पर यह नई दिल्ली स्थित है। तो दोस्तों यह बात भी आपको याद रखनी है। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहे सी पेट का मुख्य उद्देश्य क्या है? सी पेट का मुख्य उद्देश्य है प्लास्टिक के विकास में योगदान देना। और इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, प्लास्टिक के विकास में योगदान देना। लेकिन पहले तो आप जान लीजिए कि सी पेट का पूरा नाम क्या होता है, Central Institute of Plastic Engineering and Technology. और हाल ही में सी पेट को नया नाम दिया गया है और इसीलिए यह सुर्खियों में है। तो नया नाम क्या रखा गया है? Central Institute of Petrochemicals Engineering and Technology, जो इसका नया नाम रखा गया है। और इस नाम परिवर्तन को तमिलनाडु सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1975 के तहत पंजीकृत किया गया था और इसीलिए आपको सी पेट के बारे में इतना याद रखना चाहिए। और सी पेट का मुख्य उद्देश्य क्या है? प्लास्टिक के विकास में योगदान देना है। Central Institute of Plastic Engineering and Technology यानी कि सी पेट की स्थापना 1968 में भारत सरकार द्वारा चेन्नई में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की सहायता के साथ की गई थी। और यहां आप देख सकते हैं चेन्नई में स्थित यह सी पेट को किसके द्वारा सहायता की गई है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। छठा क्वेश्चन, हाल ही में एमपी वीरेंद्र कुमार का निधन हो गया, वे कौन थे? एमपी वीरेंद्र कुमार एक बहुत ही अच्छे लेखक भी थे, पत्रकार भी थे और राज्यसभा सांसद भी थे। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है एमपी वीरेंद्र कुमार, उपर्युक्त सभी थे और इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। लेकिन बात करते हैं एमपी वीरेंद्र कुमार की। एमपी वीरेंद्र कुमार का जन्म 22 जुलाई 1936 को केरल के वायनाड जिले के केलपेट्टा में हुआ और साल 1996 में कोझिकोड की लोकसभा सीट के लिए चुने गए थे और बाद में एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल के नेतृत्व वाली सर, संयुक्त सरकारों में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री और केंद्रीय श्रम राज्य मंत्री भी रहे थे, जिसका हाल ही में निधन हो गया है। और एमपी वीरेंद्र कुमार अप्रैल 2016 से राज्यसभा के सदस्य है। उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है, यानी कि वो बहुत ही अच्छे एक लेखक भी थे। सातवां क्वेश्चन, एनएसओ द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 की अंतिम तिमाही में जीडीपी की वृद्धि दर कितने प्रतिशत तक गिर गई? तो हाल ही में यह चौंकाने वाला खुलासा किया है एनएसओ ने और यह लास्ट तिमाही में हमारी जीडीपी की वृद्धि दर गिरकर 3.1% रह गई। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। लेकिन वित्तीय वर्ष 2019-20 की पहली तिमाही में हमारे भारत देश की जीडीपी दर 5.2% थी और दूसरी तिमाही में 4.4%, तीसरी तिमाही में 4.1%, लेकिन कोरोना वायरस संक्रमण के कारण चौथी तिमाही में हमारे भारत देश की जीडीपी 3.1% रह गई। तो देखो एनएसओ का पूरा नाम क्या होता है? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। और हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 की अंतिम तिमाही अर्थात जनवरी से लेकर मार्च माह में सकल घरेलू उत्पाद यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स की वृद्धि दर 3.1 प्रतिशत तक गिर गई और इसी का कारण मैंने बताया कोरोना वायरस संक्रमण। वित्तीय वर्ष 2019-20 की चौथी और अंतिम तिमाही की वृद्धि दर बीती 44 तिमाहियों में सबसे कम है और 23 मई 2019 के आदेशानुसार एनएसएसओ और सीएसओ के विलय के माध्यम से राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय, इंग्लिश में कहे तो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस एनएसओ के गठन को मंजूरी दे दी गई है। तो यह फैक्ट भी आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं द्वारा एक फफूंद पाउडर तैयार किया गया है? तो एक फफूंद पाउडर हाल ही में बोडोलैंड विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने तैयार किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बोडोलैंड यूनिवर्सिटी। और इसकी स्थापना कब हुई है? 2009 में। और वो कहां पर स्थित है? काकराझार में यह बोडोलैंड यूनिवर्सिटी स्थित है। और फफूंद पाउडर इंग्लिश में कहे तो फंगल पाउडर लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मददगार साबित हो सकता है। यानी कि कोविड 19 से निपटना है तो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होनी चाहिए। और इस पाउडर को एक दुर्लभ परजीवी कवक जिसे सुपर मशरूम के नाम से जाना जाता है, इससे यह प्राप्त किया गया। और सुपर मशरूम को कॉर्डिसेप्स मिलिटेरिस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कॉर्डिसेप्स मिलिटेरिस। और इसी के बारे में मैं आपको बताऊं तो आप भी चौंक जाओगे। सुपर मशरूम को माइनस आठ सौ अंश सेल्सियस तापमान पर हिम शुष्कन प्रक्रियाओं द्वारा इस फफूंद पाउडर को प्राप्त किया जाता है। और प्राकृतिक रूप से कॉर्डिसेप्स को प्राप्त करना कठिन है और सूख जाने पर इसकी कीमत कम से कम 8 लाख रुपए प्रति किलोग्राम तक की हो सकती है। तो इतना महंगा हो सकता है यह फफूंद पाउडर जिसको खोजा है बोडोलैंड यूनिवर्सिटी के खोजकर्ताओं ने। नौवां क्वेश्चन, ब्रिक्स के टैक्स प्राधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी किसने की है? तो टैक्स प्राधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी हाल ही में रूस देश ने की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है रूस। तो देखो, ब्रिक्स के टैक्स प्राधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी फेडरल टैक्स सर्विस ऑफ रूस द्वारा की गई और इसका आयोजन पहले तो मॉस्को में किया जाना था, लेकिन कोविड 19 के मद्देनजर वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से यह आयोजित किया गया। और हमारे भारत की तरफ से वित्त सचिव अजय भूषण पांडे ने इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। तो हमारे वर्तमान वित्त सचिव कौन है? अजय भूषण पांडे, जो यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं। और ब्रिक्स दुनिया की पांच अग्रणी उभरती अर्थव्यवस्थाओं ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के समूह के लिए एक संक्षिप्त शब्द है और शॉर्ट में इसे ब्रिक्स कहा जाता है। और ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता प्रतिवर्ष बी आर आई सी एस क्रमानुसार सदस्य देशों के सर्वोच्च नेताओं द्वारा की जाती है। और इसी के बारे में हम और भी जान ले तो दिसंबर 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक्स में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया और इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। तो पहले यह ब्रिक कहा जाता था 2010 तक, लेकिन लास्ट में शामिल हो गया साउथ अफ्रीका और इसीलिए नाम बन गया ब्रिक्स। तो वर्ष 2014 में ब्राजील के फोर्टालेजा में छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान ब्रिक्स नेताओं ने न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी की स्थापना के लिए एक समझौते पर भी हस्ताक्षर किए। और एनडीबी का मुख्यालय कहां पर स्थित है? शंघाई यानी कि चीन के शंघाई शहर में स्थित है। और एनडीबी के हमारे अब तक एनडीबी के प्रमुख कौन थे? तो नेशनल डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष के वी कामत थे, लेकिन नए अध्यक्ष बन गए हैं ब्राजील से। कौन बन गए हैं इसके बारे में आपको आंसर देना होगा। और दोस्तों अब बात करते हैं दसवें क्वेश्चन की। वर्तमान में भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक कौन है? तो हमारे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए महानिदेशक है संदीप प्रधान। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए संदीप प्रधान। हाल ही में नए तो नहीं बने हैं लेकिन सुर्खियों में है, क्योंकि युवा कार्य एवं खेल मंत्रालय ने भारतीय खेल प्राधिकरण, इंग्लिश में कहे तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के महानिदेशक संदीप प्रधान का कार्यकाल दो साल तक के लिए बढ़ाने का फैसला किया है। और यहां आप देख सकते हैं संदीप प्रधान वो हमारे स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के महानिदेशक है, लेकिन दो साल का कार्यकाल बढ़ाया गया है। और भारतीय खेल प्राधिकरण जिसका मुख्यालय कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। और भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। तो दोस्तों यह बात आपको याद रखनी है। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रही किरणजीत कौर के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? तो यहां आप देख सकते हैं किरणजीत कौर वो हाल ही में सुर्खियों में इसलिए रहे क्योंकि वाडा ने चार साल तक के लिए हाल ही में बैन लगा दिया है इस महिला एथलेटिक। तो दोस्तों याद रखो किरणजीत कौर एक हमारे भारत देश की लंबी दूरी की धावक थी, यानी कि वो एक लंबी दूरी की धावक थी जिस पर हाल ही में वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने चार साल का बैन लगाया है। तो देखो वाडा ने किरणजीत कौर पर डोपिंग के चलते लगाया चार साल का बैन लगा दिया है और वर्ल्ड एथलेटिक्स के एंटी डोपिंग निकाय द्वारा भारत की लंबी दूरी की धाविका किरणजीत कौर पर प्रतिबंधित पदार्थ का सेवन करने का टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद चार साल का बैन लगा दिया है। किसने लगा दिया है? वाडा ने। तो वाडा के बारे में आपको इतना याद रखना चाहिए, पूरा नाम वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। और वाडा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सर क्रेग रीड, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और वाडा का हेडक्वार्टर कनाडा के मॉन्ट्रियल में स्थित है। वाडा की स्थापना कब हुई? 10 नवंबर 1999 को। और वाडा का एक आदर्श सेंटेंस भी है, ईमानदारी, जवाबदेही और उत्कृष्टता एजेंसी के मूल्य है, यह बात भी आप याद रख लीजिए। बारहवां क्वेश्चन, वेंकट रमनी सुमंत्रन को किस एयरलाइन कंपनी का स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया गया है? तो यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, वेंकट रमनी सुमंत्रन वो हमारे भारत देश की एयरलाइन कंपनी इंडिगो के स्वतंत्र निदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इंडिगो। तो याद रखो, वेंकट रमनी सुमंत्रन वर्तमान में चेन्नई स्थित सेलेरिस टेक्नोलॉजीज के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यरत है और उनकी नियुक्ति अगले पांच साल के लिए की गई है। और इंडिगो एयरलाइंस इसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? हरियाणा के गुरुग्राम में। और इंडिगो एयरलाइंस की स्थापना कब हुई? 2006 में। और इंडिगो के वर्तमान स्वतंत्र निदेशक कौन बन गए हैं? तो नाम मत भूलिएगा, वेंकट रमनी सुमंत्रन। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में थियरी डेलापोर्ट को किसने अपना नया managing director and chief executive officer नियुक्त किया है? तो थियरी डेलापोर्ट को हाल ही में विप्रो कंपनी ने अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है विप्रो। और इसी के साथ एक और भी क्वेश्चन बनता है कि थियरी डेलापोर्ट किसका स्थान लेंगे? तो अबिदाली नीमचवाला। यहां आप इमेज में देख सकते हैं, अबिदाली नीमचवाला का स्थान लेंगे थियरी डेलापोर्ट। और इससे पहले थियरी डेलापोर्ट कैप जेमिनी समूह के मुख्य परिचालन अधिकारी और इसके समूह कार्यकारी बोर्ड के सदस्य थे। और कैप जेमिनी में 25 वर्षों के अपने करियर के दौरान उन्होंने विभिन्न नेतृत्व भूमिकाओं में काम किया और वो अब बन गए हैं विप्रो के नए एमडी एंड सीईओ। और अब बात करते हैं पिछले वीडियो के क्वेश्चन की। तो पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि निम्न में से कौन 800 किलोमीटर लंबी सड़कों का विकास हर्बल यानी जड़ी बूटी वाली सड़कों के रूप में करेगी? तो यह तय किया है उत्तर प्रदेश की राज्य की सरकार ने, और वो 800 किलोमीटर लंबे जो सड़क मार्ग है उन पर जड़ी बूटी वाले पौधे उगाएंगे और इसी तरह हर्बल रोड बनाए जाएंगे उत्तर प्रदेश में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था उत्तर प्रदेश और सही आंसर दिया है जाडेजा छत्र सिंह जी जो जामनगर गुजरात से है। और सौंदरवा अशोक ने इसके बारे में डिटेल में बताया कि उत्तर प्रदेश उत्तर भारत का एक राज्य 200 मिलियन की आबादी के साथ यह भारत में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य भी है। तो इसी तरह डिटेल में बताने के लिए अशोक कुमार आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मेयर शीतल ने भी इसका सही आंसर दिया है, साथ साथ लिखा है कि यूपी की गवर्नर आनंदीबेन पटेल और यूपी के चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ, यूपी की कैपिटल है लखनऊ। तो आपका भी आंसर सही है। मेयर शीतल डी को बहुत बहुत धन्यवाद। और विपेश ठाकुर ने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है जिनके नाम मैं लेना चाहूंगा, प्रियंक चौधरी वो गुजरात के सूरत से है, धवल रावल वो गुजरात के महेसाना से है, वाला जया उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर लिखा और इला जेठवा ने इसके बारे में डिटेल में लिखा है। और यहां उन्होंने लिखा है कि सर आप जो लास्ट में क्वेश्चन पूछते हो उसे पढ़कर और सुनकर हमें केबीसी की याद आ जाती है। तो इला जेठवा आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में अग्नि प्रस्थान नामक एक मिसाइल पार्क की आधारशिला कहां रखी गई है? यहां चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और उसी में से आपको चॉइस करना है कि अग्निप्रस्थ नामक एक मिसाइल पार्क की आधारशिला कहां रखी गई है और आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों आंसर देना मत भूलिएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।